लोकसभा में नेता विपक्ष के तौर पर rahul gandhi के हिंदुओं पर दिए एक बयान ने हंगामा मचा दिया। दरअसल राहुल ने कहा था, जो खुद को हिंदू कहते हैं वह हिंसा हिंसा करते हैं। इसे लेकर सदन में जबरदस्त हंगामा हुआ। खुद पीएम मोदी ने राहुल के भाषण के बीच उन्हें टोका और कहा कि पूरे हिंदू समुदाय को हिंसा से जोड़ना ठीक नहीं है।
और जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो चौबीस घंटा हिंसा हिंसा हिंसा, नफरत नफरत नफरत, असत्य सत्य असत्य।
ये विषय बहुत गंभीर है। पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना ये गंभीर विषय है।
बीजेपी को नहीं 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 नहीं, नरेंद्र मोदी जी पूरा हिंदू समाज नहीं है, बीजेपी पूरा हिंदू समाज नहीं है, आरएसएस पूरा हिंदू समाज नहीं है। ये ठेका नहीं है बीजेपी का।
वहीं केंद्रीय गृह मंत्री amit shah ने भी rahul gandhi पर जमकर पलटवार किया। शाह ने कहा कि rahul gandhi को इस बयान के लिए माफी मांगनी चाहिए। राहुल ने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वह चौबीस घंटे हिंसा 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 नफरत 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 असत्य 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 करते रहते हैं। ये हिंदू है ही नहीं, आप हिंदू हो ही नहीं। हिंदू धर्म में साफ लिखा है कि सत्य के साथ खड़े होने चाहिए, सत्य से पीछे नहीं हटना चाहिए, अहिंसा फैलाना चाहिए। पीएम मोदी ने इस दौरान बीच में ही उठकर rahul gandhi को रोका और कहा कि यह बात बहुत गंभीर है, पूरे हिंदू समुदाय को हिंसक कहना गंभीर विषय है। इस पर राहुल ने जवाब दिया कि मैंने भाजपा को हिंसक कहा, नरेंद्र मोदी पूरा हिंदू समाज नहीं है, भाजपा पूरा हिंदू समाज नहीं है, आरएसएस पूरा हिंदू समाज नहीं है। पीएम मोदी ने राहुल के बयानों पर बाद में सदन में कहा, इस संविधान ने मुझे सिखाया है कि मुझे विपक्ष के नेता को गंभीरता से लेना चाहिए। rahul gandhi के बयान पर पलटवार करते हुए amit shah ने कहा, शोर शराबा करके इतने बड़े कृत्य को छिपाया नहीं जा सकता।
विपक्ष के नेता ने कहा कि जो अपने आप को हिंदू कहते हैं वह हिंसा करते हैं, हिंसा की बात करते हैं। इनको शायद मालूम नहीं है कि करोड़ों लोग खुद को गर्व से हिंदू कहते हैं। क्या वे सभी लोग हिंसा करते हैं? मुझे लगता है उन्हें इसकी माफी मांगनी चाहिए। Bureau report, N P G news.